आई ये बात करते हैं एंटी होमो सेक्शल अटिट्यूड के बारे में मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्तित अगे हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं हमारे देश में पहले सी समलिंगी आ सकती हो है होमो सेक्शलिटी मतलब गे या लेजबियन्स मतलब मेल में यदि होमो सेक्शलिटी है तो वो गे है महिलाव में होमो सेक्शलिटी है समलिंगी संबंद है तो वो लेजबियन है तो उनके बारे में ऐसा था कि ने वो बिमारी है उसको मानियता नहीं थी, मगर अभी हमारे दर्श में उसको मानियता मिली है, होमो सेक्शॉलिटी को, नव पुरुष-पुरुष संबंध रख सकते हैं, स्त्री संबंध रख सकते हैं, और जीवन जी सकते हैं, अभी वो गुना नहीं है, तो अभी यह सब देखें, पिछले काम पे रख रहें JW लोग कम पने को Mira cya काम पे रहें पूरा है क्या ही तो लोगों का पंपड्रा ही चाल अफर unhappy warrior हो रही है तभी भी कुछ लोग एंटि हो मतलब यह हो करते हैं या उसको माननेज़ा देते नहीं तो वह यान एंटी लेजबियन है स्त्री स्री का संबने उसके खिलाफ है और वो उनकी आलोचना करते हैं उनको मानेता देते नहीं है और वोलते कि नहीं है गलत है तो फिर ऐसा क्यों होता है वह हम देखेंगे अभी होमोफोबिया जो टर्म है इसका मतलब एक डर या घृणा समलिंगी ल यह जो गेय या लेजबियन से उनके मारे में डर या घृणा है और वो उनको अच्छी नजे से देखते नहीं है तो उसको बोलते है एक्स्टरनल हमोफोबिया और दूसरा है कि काफी बहुत ज्यादा मात्रा में होमोसेक्श्वल्स जो है कि जो गेय है लेजबियन से या ब ओबबब करैसार नहीं है उनको अच्छा लगता नहीं हो जो अच्छा लगता है तो वह अच्छा लगता कि अपने अच्छा संस्टा जैसी नहीं है मगर वो अब उनकी एक आदस्य बन गें, उनकी एक मजबुरी बन गें, उनकी एक brain pattern बन गें और वो हिसाब से वो होमो मतलब होमो सेक्ष्यल है उनको अच्छा लगता नहीं है तभी भी वो होमो सेक्ष्यल करके जीवन जीते हैं है इंटरिनल हुमोफोबिए है उस देजिते हैं यदि वो खुद को लाइक नहीं करते हैं पर उसनुड जीएटे उनका सेल्फएस्टिंग कर रहता है कि नहीं खीक नहीं गर्रे तो उनका डिवालेशन होता है self-esteem कम होता है उनका identity problem identity crisis create हो सकता है और उनको फिर यह ज्यादा ही यह होते गाया तो उनको depression anxiety या फिर और कोई major psychiatric illness मांसिक भीमारी हो सकती है झाल झाल झाल